Microwave के function PCB control panel चाहिए वो filter touch type के हो या कि button types के इनके अगर सारे buttons काम करते हैं और सिर्फ start button अगर काम ना कर रहा हो ये start देने वाले button अगर ये काम ना कर रहे हो तो ये fault कुछ और होते हैं बिल्कुल वैसे ही जब Microwave का door open होता है और हम control panels के button को use करते हैं सारे buttons काम करते हैं लेकिन start button तभी काम करता है जब तक हम door को close नहीं कर देते हैं door को close करने के बाद Microwave के Microwave wiring circuit के अंदर लगा हुआ ये white color का door interlock switch जो कुछ इस black color के भी हो सकते हैं ये door interlock switches Microwave door में लगे हुए ये latches जो आप देख रहे हैं जब door को close करते हैं तो ये latches Microwave body के इस slot से injury करते हुए इस door lock switches को ये latches कुछ इस तरह से on करते हैं और जब door open होता है तो इन switches की connectivity open हो जाती है तो जब भी door open होते हैं तो start button press करने पर भी ये microwave start नहीं लेता है या कि microwave के अंदर लगे हुए कि दोनों टैमिनल की connectivity जब open हो जाती है तो सारे button working होते हैं लेकिन start button काम नहीं करता है ऐसे में इस door interlock switches को जरूर चेक करें यहां पर fit होते हैं ऐसे में इस door interlock switches की testing जब हम किसी स्रीज टेस्टर से करते हैं और इनके दोनों टैमिनल पर अपने टेस्टर को लगाते हैं तो lights नहीं होने लेकिन यह red color पुस होने वाला switch को जब हम press करते हैं तो lights होनी चाहिए और जब बटन को बाहर आने देते हैं तो lights off हो जाती है इसका मतलब है कि यह okay है यह इसकी right testing है तो इन switches को भी replace कर देने से microwave का start button भी working हो जाता है अगर आप वीडियो देखने वालों में से आप senior mechanic बनना चाहते हैं हमारे चैनल को subscribe करके और एक अच्छी income earning का source बना सकते हैं और अगर आप microwave user हैं हमारे इस number पे dial करके हमारे bell qualified repair service engineer को बुला सकते हैं और आपके microwave में ही नहीं घर के सारे बड़े appliances में आ रही problem को वो satisfactory solve करेंगे चैनल को subscribe और bell icon को active करना न भूले वीडियो को like करें मिलते हैं एक good guidance वीडियो के साथ में नेक्स वीडियो में